इस बुलिटिन के प्रायोजोग है वहकार्ड.com सजाए हर जगा हमारे साथ इंदू टेक्निकल इंस्टिट्यूट रोजकारन मुख व्यवसाइप प्रसिक्षन नमस्कार मैं यश्वर्दन इंडियन न्यूस के इस खास कारेक्रम चाय पर चर्चा में आप सभी का स्वागत है चुकि आज है स्वामवार सप्ता का पहला दिन और हम शुरूबात करेंगे शहर के प्रमुख अकबारों से आज हम शुरू करेंगे नौग भारत अकबार से सतीज जी गुड मॉनिंग सभी दर्सकों को नमस्कार स्वामवार का नमस्कार यश्वर्दन आप अरम करें चाय पर चर्चा नौग भारत अकबार की पहली हेडलाइन है ग्रह मंत्री अमिशाप पर मुक्रा कायरता है जहां पर उन्होंने च्छतीजगर पर सरकार पर कई निशाने सादे और दूसरी बात ये बलतकार के मामले पर एक भ्यान पर उन्होंने गंबीरता से बोला तो उसका पलटवार मुख्य मंतरी भुपेज बगेल ने किया है और भुपेज बगेल ने कहा है कि सवालों से बचना बचना और भागना कायरता है हम भाजपा नहीं है हम कॉंगरेस है तो ये बड़ा भुपेज बगेल का चैलेंज है कि भुपेज बगेल डारेक्ट देश के ग्री मंत्री को चलेंज करते हैं और कई ना कि ग्रह मंत्री ने भी कहा कि पहले महिलाओं पर अत्याचार बढ़ चुके पहले जादा हो मगर उनका पलटवार करते हुए मुख्य मंत्री ने कहा कि NRCB की जो आकड़े है वो ये दर्शार है कि कॉंग्रेस का अब देश में जो क्राइम करेट है वो चाथिश गल में करते हैं तो यह अच्छा चीज है कि हमारे प्रदेश चाथिश गल प्रदेश में कि जो क्राइम का अकड़े कम हुए लेकिन आप नक्सली छेत्रिया तरुगटना के मामले पड़े हैं और ग्रह मंत्री ने एक बयान दिए था कि डॉवल इंजिन की सरकार कि डबल इंजन की सरकार तो यह जो जिस परकार जन प्रतिनितियों या बड़े नेता हो यह बोलते हो गलत है मेरा कहना है इसका इजाद राजनिदिक पार्टियों ने किया है मतलब क्या है मैं को समझ नहीं आता है क्या मतलब अगर कोई मुख्यमंत्री है तो इंजन है तो मतलब यह मतलब जो सब्द है सब्द को चुकि हमारे सभीधान के जो जानकार है डाक्टर प्रपोस्टर नीगम साहब तो उन से जब चर्चा हुई थी तो उन्होंने कहा था कि इस तरह के सब्दों का प्रयोग क्या होता है डबल इंजन अगर हम हम इस साजी से पूछ ले यह बाशबा के किसी भड़िस्ट इनन था तो जवाब नी दे पाएंगे जिए क्या होता है डबल इंजन और कहीं जानके इसका पलटवार करते हुए कहा कि भुपष बगेल ने कहा कि अब लोग नहीं चाते है डबल इंजन उन्होंने देख लिया कि क्या हाल होता है डबल जुम्ले बाजी बोले दोनों पाटी की बोले या है ना तो आपने कल के सनिवार के अकबार में देखा था कि मुक्त डिक्स करेक्शन पाटने का आइलान हो गया तो इस परकार विसको यह जो मुक्त वाले जो सवाल है जो मुक्त में दिया जाना ये कही नकई देश को आर्थिक देशन पूंचाता है चूण के हमारे टेक्स का पेसे सार चीज के सारी चीजे चलती है तो तो ने कि राजीम मेले का नाम बदल दिया, राजीम मेले को इलोग ने कुमो मेले का नाम दे ते चुकि फरीयुक की आस्ता है, यह बदा बयान दिया उन्हों है. जिस प्रकार 36 गड़ का इत्यास या 36 गड़ का गवरों बनाने का काम किया एक 36 गड़ वासियों को मतलब भूपेश बगहल की बातों और उनका जो काम करें वह भार है बार है अब आप देख लेंगे अभी जो कारेकरम बर्साथ के पहले कारेकरम होता है 36 गड़ का जहारेली जिसको काते है जिसमें गेड़ी चड़ना गेड़ी की प्रतिवीदा करना भारा खेला तरह तरह के वीबने के लोग जो आपने देखा होगा अलमपिक 36 गड़ से जुड़े और जो ग्रामीन चेत्रों में जो खेल पहले खेला जाता था उसको बढ़ावा देने काम के इसलिए भुपेज बगल जी कि मैं किसी पार्टी का फाल्वार नहीं हूँ पत्रकार हूं तो मेरा मानना है कि भुपेज बग प्लस जायर मुझे लगता है कही ना कहीं डॉक्तर रमन सिंग जी पूर्वा मुख्य मंतरी उन्होंने चछतिजगड में यह सारे चीज़े लागू करने से कही ना कहीं हो चुग गये यह तो हम मान सकते हैं क्यों मान सकते क्या यह हुआ है कि अगर आप चछतिजगड के मु अगर नहीं हुआ है रोड सड़क और बड़ा बिल्डिंग या बड़े मॉल बना देने से नहीं लोगों के दिल पर राज करना चीज़े लोगों के बीच में जो आज भूपेज बगेल जिस प्रकार मतब हर पारामपरी खेल को बढ़ा हुआ हर पारामपरी खेल के बेंजनों को बढ़ावा दे रहे हैं गोबर जो खरीदी वाला चल रहा है बाड़ी जो बाड़ी हो जना इतनी बहतरी हो जना मैं मानता हूं क्योंकि मैं जब रिपोर्टिंग के लिए वहां गया तो आपको जनकारी होगा कि पहले जो चतिजगड के मैं ग्रामीन चेटरते वहां जो दबंगों दुवारा सरकारी भूमी पर कपजा कर लिया जाता हुए और किया गया था शेकड़ एकड़ भूमी को कपजा करने के बाद जब यह बाड़ी यह उजना यह नहीं तो उन जो कपजा था रही थे उन्से खताया गया और समु को द कि पूर्व मुक्यमंतरी डॉक्टर रबन सिंग के बारे में तो उनके कारेकाल में स्काइवेब ब्रीज भी बना है राइपूर में यह बहुत मतब चौकानिया वाला ब्रीज था पता नहीं कैसे क्या विचार पीड़ाली मिनिस्टर थे उससे में राजेस मुड़त जी क्या स सुरक्षित भी नहीं है मैं लाओ के लिए इसको सीदा सीदा कहा जाए पैसे का दुरुप्योग जी जी और एक और चीज है कि मजाक ना करे आरक्षन विदेयक लटकाया यह भी मुख्यमंतरी भुपेज बगेल जी का एक बयान है यह भुपेज बगेल जी बार बार यह सब अब देखते कब तक यह इस विदेयक पर चर्चा होती है और कब इस पर हस्ताक्षर की करते राज्यपाल और अगली खबर है सिटी लाइन दहितवादा अगबार चे आज इंग्लिश अगबार हमने लिया है क्योंकि सथी जी जैसे हमने देखा हमारा एक हफता पुरा होगया चाय पर चर्चा बे और काफी दर्शोकों को और वीवर्स का काफी अच्छा रिस्पॉन्स रहा है तो एक कमेंट आया था मैं वो कमेंट बाद मैं आपको स्क्रीन में दिखाऊंगा क्योंकि सिटी लाइन अगबार हम एक बच्चे का कमेंट रहा है ता कि मैं इंग्लिश मीडियम पढ़ती हूं क्या आप लोग इंग्लिश मीडियम अगबारों पर भी चर्चा करेंगे ज़रू जरू करेंगे तो इसलिए हमने आज एक हित्वादा अकबार से शुरू करेंगे अब उसमें एक हेडलाइन है चिल्डर इंग इन शेल्टर केम ड्यू टू क्लैशेज वरीड अब एजुकेशन यह ऐसा है कि बच्चे अपने एजुकेशन के प्रती चिंतित है कि हम पढ़ाई कैसे करेंगे यह है मोहंती सलाम एक बच्ची है क्लास नाइन की नारायनपूर में शेल्टर केम मेरे रही पिछले 21 दिनों से देखिए यह जो आपको नारायनपूर से चुकी आज ही लोटे है मैं आपको सौरी टोकूंगा और मैं अपने दर्शकों बताऊंगा कि सतीज जी वहाँ पर चुकी शनिवार था जैसी हमने चाय पर चर्चा का कारेगरम खतम किया और सतीज जी सीधे बस्तर संभाग की तरफ निकले और नारायनपूर बस्तर से ग्राउंड रिपोर्टिंग करके अब भी सुबह सुबह लोटे और हम दुबारा चाय पर चर्चा आरम किये चतीज जी बताईए वहाँ आपको बताएंगे कि वहाँ नरायनपूर और कोंडा गाउ के इस्तिति ऐसी है कि कभी भी धार्मिक पुलिस प्रसाशन लगातर मुर्स्तैद है लेकिन कभी भी धार्मिक जो संप्रदाइक तनाव फैल सकता है आप वहाँ पर मैंने देखा है ज जो कि वह जब उनसे मेरी बात हुई वहां के लोगों से जो जिनको गाउ से भगा दिया गया है तो जब उनसे मेरी चर्चा हुई तो उनका यह कहना था कि हम प्रभु इस्तित को मानते हैं लेकिन अभी भी हम जिस हम अमारा नाम जैसे हम एक बच्चे से बात कि तो वह प्रएनपूर के उसमें केम्प मनाय गया है वहां पर रह रह रहे है तो ऐसे धाई- तीन सो परिवार जिनको गाउ से बाहर कर दिया गया गया केवल इस लिए कि वह प्रभु इस्तित को किसी को मानना गलत नहीं जिए क्योंकि यह तो अधिकार है सम्विधानिक अधिकार है किसी को मानना गलत नहीं लेकिन जिस प्रकार के जो लोग है जो विरोग जो कर रहे वो गलत है में मुद्ध क्या है वहा सतीजी मतलब हम पेपर के माद्यम से देखते हैं तो विबिनन, विबिनन, मुद्ध या हम अपने इलेक्ट्रोनिक मीडिया के माद्दें से हम भी चुकी ख़बर चलाते है वहां की तो मेन मुद्दा क्या है वहां दर्भेगों को बने जो जिनको गौव से भगा दिया गया है जिनको समाज से भहिस्कृत कर दिया है तो यह वहां का एक मुद्दा है कि भाई बहले बाबाबात तो अगर भॉद्दा राम को मानने वाला कहगा कि यह यह प्रत का नहीं होना चाहिए कि कि को मानने के लिए पूरा गाओ पूरा गाओ भी नहीं हमारी जबा आदिवासी नेताव नीचा हुए तो हमारे केमरे के सामने बोलने से मना कर रहे हैं तो बोलने की बारी आते ही तो आप बोलते रहे हैं तो कहीं ना कहीं यह राजनितिक रोटी सेखने का एक जरिया है कि सामने विधान सबा चुनाओं है विपक्ष का नाम तो नहीं लूगा लेकिन कुछ लोगों को ऐसा वहां पर नुक्त किया गया है कि जो इस मामले को मतब गौव में ऐसा तनाव की स्थिति पैदा करें और तनाव बरहें ताकि राज्य की सरकार परेशान हो जवाब ना दे पाए तो यह स्थिति आपको बाइसे हम जानकारी मिली है जो हम पुब्लिक नहीं बोल जाती तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि छोटे-छोटे बच्चे जो स्कूल है जो कई दोर कैम में रह रहे हैं दोर कैम में 200 परिवार परिवार ना कि 200 लोग 200 परिवार कॉंडा गाव में पहुचे जहां पर तो वहां पर जब एक जब वहां के पोशे तो वह आप गली हैं सब्लास फि necesit देंई इन conditioned है बहुत गंभीर वाली बात कम भीरता की बात है कि अगर राज सरकार को इसमें तत्काल चुकी हाई कोट ने हाई कोट में याची का दायर हुई थी तो आई कोट ने निर्देश दिया है जो केम पे रहा रहे हैं जिनको हटाया गया उनको भोजन पानी कपड़े गरम कपड़े जो कि ठंड का मौसम आर पाड़ी हिलाका है तो तो वह सारा चीज उपलब्द करा है तो बहुत महाँ देहनी इस्तिति हैं सरकार को इस पे तत्काल कु जो जो जागर आप धर्म के ठेकेदार नहीं है आप धर्म किसी भी धर्म अगर आप हिंदू है तो आपके लिए आपके उपर बैटके आपके उपर आदेश चलाने वाला कोई नहीं होना चीजिए आप धर्म के ठेकेदार है कि आपको समाज से भाहिसक्रित कर तो आप होते मैं नारायनपूर में रहती हूँ और मेरे फैमिली को बेजबरन बेदखल कर दिया गया क्योंकि हम इसाही एकर है तो वह हम को यह है कि अगर वह आदिवासी है या अंजल सिन जैसा हमारे बहुत लोगों से बात हो यादव है कोई ऐसा है बहुत सारे लोगों से तो अगर कोई सब्सक्राइब कानून में प्रावधान है अगर ऐसे व्यक्ति के खिलाप फाई आ रहा तो उसको जमानत भी ना मिले तो मैं चाहता हूं कि अकर जैसे आपने देखा कई सारे मामले हमारे रायपूर में भी कि साहो समाज का मामला था जिसको मैंने कवरेज किया तो वहां पर देखा कि साहो समाज से भाहिश्कृत कर दिये जब हम वहां पहुंचे और जो पीडित थे उन्होंने हमको इंटरवी दिया बताया तो हमने एकी सला दी कि कानून के पास जाए तो जब वह पहुंचा तो उसकी रिपोर्ट संबंदी थाने में नहीं लिखी गई तो उसे वर वहां पर मास से परे है ऐसा ठेकेदारी पर्था बंद होने चाहिए और कहीं ने आपने जो देखा वहां पे चुकि आपने वहां पर हकिकत देखी ग्राउंड रेयलेटी देखी तो प्रशासनिक दबदबा है वहां पे या अस्वाजिक्त को गई नहीं यह बात गलत होगा कि प्रसासनिक दबदबा है चुकि लगातार पुलिस गस्ट करी जब हम कैम्प में पहुचे हैं इंडॉर स्टेडियम में जब पहुचे जब हम प्रवेश किये तो आप यकिन नहीं करेंगा कम से कम 20 वहां से पूरा फोर्स आ गया कि उनको लगा कि साइद मैं विरोध करने प पासा टी आई और पूरा फोर्स महिला फोर्स पूर्स पूरा पूरे आरक्षक पहुच गया तो यह स्थिति वहां सेंसेटिव लेकिन कंट्रोल प्रवेश करेंगे तो रोज मर्रा के जीवन में जीने वाले लोगों के लिए दुकाने उगरा क्या खुली थी या तनापुर प्रवेश करेंगे तो पहले नारायन पूर्स प्रवेश करते साथ एक बेरिकेट बनाएगे जहां पर कम से कम गन में पास साथ दस लोग खड़े हैं उसके अदागे जाएंगे फिर बेरिकेट्स लगा है जहां पर इंडॉर स्टेडिया में उसके चारों तरफ पुलिस का स जो बिवाद हो रहा है उसको सांथ करने का प्रयास के जा रहा है और जो बिद्रो या उत्पात मचा रहा है उसके करवाई भी हो रही है क्या लगता है सदीजी क्या होगा इसका मतलब इसका एंड क्या होगा कि अभी जिस परकार हमारी बात दोनों पक्सिवह से हुई है जो क्रिशन समुदाय के लोग क्योंकि वो कानून का सहरा ले रहे है अभी हाई कोट डॉल रहे है हमको दिखाया कम से कम पचास से सो अवेधन थाने में दिया गया है लेकिन कारवाई नहीं है अगर वो अवेधन पे कारवाई पहले हो जाती तो यस्तिति पैदा नहीं होती है शतीजी हम एक ब्रेक लेंगे अब वक्त हो चला एक ब्रेक का आप सभी बने रहे हैं इंडियन न्यूज के साथ पूरे भारत में कहीं भी कभी भी तब से कम आय पर बू करें वांवे टैक्सी रहुल्क्रवल्स.com पर looking for a reliable online shopping site welcome to walkheart.com we offer the best quality products at the lowest price with easy and fast delivery options search discover and choose from a wide selection of lifestyle essentials such as home decoration garden decoration hotel decoration चांटांस, दोनाशाजाजाबस, खूल प्रॉट्स, कीज़ ओनाशा, प्रॉटस, ते टिट औरेशाज, निट ये जिझे ठाजाजाजब किई टेज़न, है टोंगे दिटांग कर इते हैं किर दो टार लाया के वाल्सवा मिसथाज़ कि हिए उनार, सैंटेधर, सैंटेशाएं 5. कर दिलाए कंप्यूटर हार्डवेर मुबाइल सर्विसिंग कोर्स एलेक्ट्रोनिक्स कोर्स रफ्रिजरेशन एयर कंडिशनिंग कोर्स छात्रा वास के सुविधा इंदु टेक्निकल इंस्टिटूट टीमार्केट पावरहाउस जिलादुर्ग छत्यसगर मुबाइल नंबर 98271-94279-74156 ब्रेक के बाद आप सभी दर्शोकों का स्वागत है इंडियन न्यूस के इस प्रोग्राम में चाय पर चाचा में सतीज जी हम नरायनपूर और बस्तर के बात कर थे व्रेक्ट के पहले तो शूकि अपने बताया वहाँ पर जो हालात है वो सेंसेटिव है काफी और उसी तरफ जैसे नारायनपूर में आपने गाए तो यह इसका आख दीख रहा है कि वहाँ पर भी कुछ लोग विरोध करें लेकिन इस्तिति सामान यहाँ आपको बताएंगे जब बास्तर अब आख दीख रहा है कि वहाँ प्रदेश सरकार बोलती है केंदर सरकार बोलती हम विकास करें तो मैं आपको बताना चाहूंगा हम आज हम न्यूस प्रसारित करेंगे आप उसमें सच्चा ही देखेंगे कि कि तरा विकास वह हुआ है आज भी लोगों को तलाब का पानी पीने मजबूर है जह वहाँ पर ज उसे साफ करें जिए उसी से नहते है उसी से दैनिक काम करते तो यह इस्तिति आज भी है आद्येश को आजाद हुए 75 साल हो गए हम अधानी का चूकिया अमरित महसा मना रहे में को समझ नहीं आ रहे हम عمرित महसा क्यूं मना रहे उन अधिवासी या जो दूर दराज के पूल तक नहीं है चुक्कि हम अपने आग से देखें इसलिए हम अगर किसी का स्वास्त खराब हो जाता है तो आठ किलोमेटर उसको खाट में टांक के ले आते हैं तो यह स्थिति वहां की है तो आप विकास या स्वास्त विधा को बढ़ावा देने की बार जो सरकारे करती है या केंदर की हो या राज्य की हो यह मताब कल आपने एक ख़बर भी जैसे हमने बस्तर से आपकी वेजवी ख़बर थी कि जो पानी वाली आपने बात कही और वो गाव में पहुचने का सिलसिला भी आपने मुझे पताया कि गाड़ी रोख के हम पहुचे थे रोज जहां तक सड़के बनी थी वो सड़के का डेड डेंड जिसको बोलते हो उसके आद वहां से आठ किलोमेटर हम पैदल चले तो वहां जाने के बाद इस्तिति देखके लगा कि क्यो एक जो वहां गरामीन है क्यों मतब बिरोध करता है सरकार का वो मांग करता है कि मेरे को सुईधा दो लेकिन नहीं मिलती है अरह हम अप प्रशले शब्त कर सेंडार द्याख करते हैं सभी दर्सकों को हमांगे का बशतर पर चर्शं समाब्त करते हैं समय दर्सकों को हम जाता हैaları करते हैं पूंह तो और अम प्रशमाह कर दो kosten gdzie सबढ़ा खना जब दानीमित्याद नियूद आ अ झाल झाल झाल